ग्राम मुरादपुर के ग्रामनी पहुंचे आज कलेक्टेट कार्याल है ग्रामनों का कहनाए कि उनके यहां विगत 15 दिनों से बिजली नहीं आ रही है जिसके कारण उनकी फसलें सूखने की कगार पर पहुंच गई है अगर जल्द ही उन्हें पानी नहीं मिला तो पूरी तरह अचले नश्ट हो जाएंगी वहीं ग्रामनों ने कहा कि बिजली के लिए कई बार बिजली विवाग को भी बोला गया लेकिन वहां भी कोई सुनवाई नहीं हुई अगरामन आज कलेक्टर के पास अपनी फर्याद लेकर पहुंचे आज के पंद्रा दिन पहले से उसी बजली पड़ी है और पसल सूच रही है बल्दी साब ने पाल दियों से पैसे ले लिए सत्तर अजाल और उन तो लाइट दे रहे हैं और लेंडमनों ने लिए हैं अटाला अटाला अजाल उपे हैं हम उसे उसी लजाने जाते हैं तो साब पाल दियो तो भुलाता है वे बंडू दम पर चलाती है वह बार विवाद उस उटा है यह वहाद हो गया है और साब हमारी उसी नहीं ड़त रहा हूँ इस वट मादरा इस वट देदो मैं आपको दो जो दूना है बार जाते बाभाई दर उसे लिए पी किया नाम है तुमारी में लाइप चला दूजा है यह वह कभी में करिये दो वारा इस वन द्याद आप उप्सरपद बरादबुर्ट अमारे दाप है तुम साल पाथ जाओ और मदराशच भी है तीन चालर मदराशच है वो भी जाओ पसल सूख रही है वी पेर नहीं है पानी पीवी है ना काचु कर लए है पसल सूख रही है तो लाइट ही ने किसान है यह थी में ना किसांन है मुझे तरीवन थीन चाल अगर्ट ही ना किसान है झाल झाल